पीएम मोदी बनाएँगे Bharat को Hindu राष्ट्र, गोवा सरकार के मंत्री दीपक दावलीकर ने विधानसभा में दिया बयान। राणे ने राहुल से की मुलाकात, राहुल ने दिया राणे को भरोसा तो राणे बोले, मांग पूरी होने पर ले लूँगा इस्तीफा वापस। सोनिया की बड़ी मुश्किल है इटली की नागरिकता पर सोनिया को इलाहाबाद हाईकोर्ट का नोटिस, नागरिकता छोड़े बिना रायबरेली से लड़ा था चुनाव। सानिया मिर्जा को एम्बेसडर बनाने पर बटी BJP, आलाकमान ने BJP नेता लक्ष्मण से झाड़ा पल्ला तो बोली सानिया मरते दम तक रहूँगी भारतीय। बिहार विधानसभा परिषद में जेडीयू BJP नेताओं की भिड़ंत, बोले सुशील मोदी मेरे ऊपर की गई अभद्र टिप्पणी तो जेडीयू ने लगाया गाली गलौच का आरोप। और हवा में सुरक्षित नहीं रही जिंदगियाँ, अब नाइजीरिया में अल्जीरिया का विमान दुर्घटनाग्रस्त, क्रू मेंबर्स सहित 119 थे सवार। नमस्कार, आप देख रहे हैं सुदर्शन न्यूज, आपके साथ मैं हूँ अंजलि। गोवा सरकार में मंत्री ने दीपक दावलीकर ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bharat को एक Hindu राष्ट्र के तौर पर विकसित करेंगे। उन्होंने ये बयान राज्य विधानसभा में दिया है। दीपक दावलीकर कॉरपोरेशन मिनिस्टर हैं और जब सुदीन दावलीकर, आपको बता दें, उनके भाई हैं जिन्होंने गोवा में बिकनी बैन करने की बात कही थी। तो BJP के सहयोगी महाराष्ट्र गोमांतक पार्टी के नेता दीपक दावलीकर ने कहा, मुझे पूरा यकीन है कि मोदी जी के नेतृत्व में Bharat एक Hindu राष्ट्र के तौर पर विकसित होगा। उन्होंने आगे कहा कि मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री इस दिशा में काम करेंगे। तो दावलीकर विधानसभा में BJP की जीत पर नरेंद्र मोदी को बधाई प्रस्ताव पर बोल रहे थे।
मोदी पंतप्रधान बने, उसको क्लियर मेजोरिटी मिली, लेकिन उसको वोटिंग देते समय Bharat ने Bharat की जनता ने धर्म, जात, पार्टी कुछ नहीं देखा, सिर्फ नेतृत्व देखा। एक अच्छा नेतृत्व हमको मिला है, उसके लिए उसके लिए सबने उसको इलेक्ट करके लाया है। नहीं, वो कल्चर कल्चर तो Bharat में बहुत है, लेकिन Hindu राष्ट्र, Hindu हिंदुस्तान जो है वो नाम गायब नहीं होना चाहिए, वो नाम आना चाहिए। अभी ऐसा विकास ऐसा विकास होना मांगता है।
तो वहीं ग्लासगो राष्ट्रमंडल खेलों के आधिकारिक गीत के जारी वीडियो में भारतीय ध्वज को उल्टा पकड़कर तिरंगे का अपमान किया जाने का मसला सामने आया है। बीसवें राष्ट्रमंडल खेलों के अधिकारी गीत में तीन लोगों के हाथों में तिरंगा दिखाया गया है, लेकिन इस तस्वीर में तिरंगे की हरी पट्टी ऊपर की ओर है, जबकि केसरिया रंग नीचे की ओर है। तो वहीं ग्लासगो में आयोजित राष्ट्रमंडल खेलों में Bharat को लेकर एक और नया विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल राष्ट्रमंडल खेलों के उद्घाटन समारोह में एक कुत्ते पर इंडिया लिखने का मामला सामने आया है। आपको बता दें, ये कुत्ता भारतीय खिलाड़ियों के आगे चल रहा था, लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि ग्लासगो में मौजूद अधिकारी इस पर ऐतराज क्यों नहीं उठाया। तो वहीं राष्ट्रमंडल खेलों के अधिकारी द्वारा तिरंगे के इस अपमान को लेकर भारतीय प्रशंसक सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। तो वहीं पिछले दिन ऑस्ट्रेलिया में फैशन वीक में Hindu देवी देवताओं का अपमान करने की तस्वीरें सामने आ रही हैं। यहाँ ऑस्ट्रेलियन फैशन शो के दौरान model fashion designer Lisa Blue के डिजाइन की हुई स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहनकर रैंप पर कैटवॉक करती हुई एक मॉडल नजर आई। इस स्विमिंग कॉस्ट्यूम पर मां लक्ष्मी की तस्वीर डिजाइन की हुई थी। तो ये Hindu देवी देवताओं के अपमान का पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी ऐसी बहुत सारी घटनाएं सामने आ चुकी हैं। ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि फैशन डिजाइनर दुनिया में पॉपुलर होने के लिए इस तरह के हथकंडे अपनाने की कोशिश करते हैं कि किसी भी धर्म की आस्था को अपने निशाने पर रखने का दुस्साहस करते हैं। वहीं ऑस्ट्रेलिया में Hindu देवी देवताओं का अपमान किए जाने पर इसका Bharat में लगातार विरोध हो रहा है। तो ये कोई पहला मामला नहीं है। आपको बता दें कि इससे पहले भी इस तरह के बहुत सारे मामले सामने आए हैं जहां Hindu देवी देवताओं का अपमान किया गया है और जो आस्था है उसको ठेस पहुंचाई गई है। तो वहीं तेलंगाना सरकार की बात करते हैं। आपको बता दें कि तेलंगाना सरकार का टेनिस स्टार सानिया मिर्जा को सूबे का ब्रांड एम्बेसडर बनाना BJP को इस वक्त रास नहीं आ रहा है। आपको बता दें कि BJP विधायक दल के नेता के लक्ष्मण ने सानिया को गैर स्थानीय और पाकिस्तान की बहू करार दिया है, जिसके चलते BJP विधायक ने सानिया को ब्रांड एम्बेसडर बनाना आगामी ग्रेटर हैदराबाद में नगर पालिका चुनावों में अल्पसंख्यकों को रिझाने की टीआरएस की चाल बताया है। तो उधर मामले में Congress भी बढ़ती नजर आ रही है। गौरतलब है कि मंगलवार को मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने सानिया को तेलंगाना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया और एक करोड़ रुपए का चेक उन्हें सौंपा।
तो वहीं टीआरएस नेता कविता ने राज्य सरकार के फैसले का समर्थन किया है।
डिसीजन तेलंगाना गवर्नमेंट ने लिया है, डेफिनेटली सोच समझ के ही लिया होगा, बैकग्राउंड चेक करके ही लिया होगा। आई डोंट थिंक सो, क्योंकि उनको हमारे Indian गवर्नमेंट की तरफ से भी काफ़ी कुछ अवार्ड्स मिल चुके हैं। ऐसा तो नहीं होता है कि अगर Indian गवर्नमेंट की तरफ से अवार्ड्स नहीं मिलते थे, सिर्फ तेलंगाना गवर्नमेंट ही उनको कुछ देता तो वो अलग बात है, लेकिन we have never said that she is not our citizen. वो India की तरफ से ही खेलती है।
तो वहीं लेफ्ट नेताओं ने भी तेलंगाना सरकार का समर्थन करते हुए कहा कि टेनिस खिलाड़ी सानिया अब भी भारतीय नागरिक हैं।
सानिया मिर्जा अभी भी भारतीय नागरिक हैं, विवाह उनका पाकिस्तान में हुआ है और वो भारतीय टीम से खेलती हैं। अब ब्रांड एम्बेसडर बनाना न बनाना, ये ब्रांड एम्बेसडर का बिना मतलब एक पश्चिमी देशों का चलन है। ये किसी लायक एम्बेसडर नहीं है क्योंकि इनकी करतूतें बहुत खराब है। और यही मैं आपसे कहना चाहता हूं, ब्रांड एम्बेसडर जो किसी चीज के बनना चाहते हैं तो उनको अपनी सीमाओं के अंदर ध्यान रहना चाहिए। सानिया मिर्जा के सवाल पर और पाकिस्तान की बहू का सवाल, अरे कोई है कहीं शादी करेगा, इसमें कौन सी खास बात है? लेकिन अगर आप उसको पाकिस्तान की बहू, तो फिर ये क्यों नहीं कहते? सरकार आपकी है, भारतीय टीम के अंदर वो क्यों खेलती है? भारतीय टीम का नेतृत्व क्यों करती है? उसे निकाल बाहर कीजिए। भारतीय जनता पार्टी सानिया मिर्जा की नागरिकता समाप्त कर दे।
ऐसे छोटे मोटे सवालों पर इतना बलवा खड़ा करना ये हम समझते हैं कि ठीक नहीं है। सानिया मिर्जा Indian सिटीजन है, India के लिए टेनिस खेलती है, India के लिए जीत कर कई सारे ट्रॉफीज ले आए, अपने Bharat की लिए स्पोर्ट्स को जिंदा रखा। अब उनके इस बारे में इस तरीके की बात करें कि किससे शादी हुई किससे नहीं हुई, उस हिसाब से आप तय करोगे, ये हम समझते हैं कि कोई आधार नहीं बन सकता।
तो लगातार ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। वहीं Congress नेता वी हनुमंत राव ने भी पूरे मामले को राजनीतिक बताते हुए कहा है कि सानिया मिर्जा ने कई मौकों पर Bharat का मान बढ़ाया है।
अरे भाई, सानिया ने अपनी शहरियत बदल नहीं दी है। खामद उधर का हो, वो जब तक शादी है शादी रहे। सानिया मिर्जा हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तान की तरफ से खेलती हैं और हिंदुस्तान का नाम बुलंद करती है।
तो वहीं सानिया को ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाने के बाद मायावती ने सानिया मिर्जा के समर्थन में तेलंगाना सरकार के फैसले का स्वागत किया है।
मैं समझती हूँ वो मूल निवासी तो अपने देश की है तो और तेलंगाना तेलंगाना ने यदि ऐसा स्टेप किया है, उनको ग्रैंड एम्बेसडर बनाया है, मेरे ख्याल इसका वेलकम करना चाहिए। तो हर चीज में हम Politics ले आए तो मैं समझती हूँ उससे सांप्रदायिक सद्भाव पैदा नहीं होगा, उससे तनाव पैदा होगा, वो ठीक नहीं है।
इस पूरे मामले पर BJP और Congress की प्रतिक्रियाएं भी हम आपको दिखाएंगे, लेकिन फिलहाल लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। आप देखते रहिए सुदर्शन न्यूज़।